केंद्रीय हवाई परिवहन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने कल इंदौर से गोंदिया और गोंदिया से हैदराबाद वाणिज्य यात्री एयरलाइन को हरी झंडी दिखाई और लॉन्च किया।
तीन राज्यों को जोड़ने वाला गोंदिया, इंदौर, हैदराबाद निश्चित रूप से जिले के लोगों के लिए गर्व की बात है, क्योंकि आज से यह सेवा शुरू हो गई है। इस एयरलाइन का लाभ महाराष्ट्र और इससे सटे मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ को है। यह राज्य में यात्रियों के साथ भी होगा। इस सेवा से छोटे शहर इसे बड़े शहरों से जोड़ा जाएगा। केंद्रीय नागरिक उड्डयन मंत्री ने कहा, तेरह मार्च को इंदौर में ज्योतिरादित्य सिंधिया द्वारा आयोजित वर्चुअल अप्रोच कार्यक्रम के माध्यम से किया गया। मंत्री सिंधिया ने आगे कहा कि देश के प्रधानमंत्री देश भर के कई शहरों में यात्री एयरलाइन शुरू की गई है। हाल ही में यूक्रेन में फंसे भारतीय छात्रों और नागरिकों के लिए सुरक्षित भारतीय नागरिक उड्डयन मंत्रालय द्वारा प्रत्यावर्तन किया गया था। आगे बोलते हुए उन्होंने कहा कि तत्कालीन नागरिक उड्डयन मंत्री प्रफुल्ल पटेल ने गोंदिया जिले के बिरसी में पायलट प्रशिक्षण आयोजित किया। वाणिज्य उड्डयन का लाभ आज केंद्र और हवाई अड्डे के निर्माण के कारण है, गोंदिया वासियों को मिल रही है। गोंदिया जिले में यात्री एयरलाइन के साथ भविष्य में कार्गो सेवाएं भी शुरू की जाएंगी, जिससे तीन राज्यों को फायदा होगा। उन्होंने कहा कि अलग अलग शहरों को मिलेगा। गोंदिया के बिरसी हवाई अड्डे पर सांसद सुनील मेड़े गोंदिया से हैदराबाद यात्री हवाई सेवा हरी झंडी के साथ लॉन्च किया गया। इस अवसर पर मेड़े ने कहा कि जिले के अनेक लोगों सालों से पेंडिंग बड़ी कमर्शियल एयरलाइंस की मांग आज से शुरू, परिणाम स्वरूप कई नागरिकों को इस सेवा से लाभ होगा। साथ ही भविष्य में गोंदिया से मुंबई की उड़ानें शुरू करने के भी प्रयास किए जा रहे हैं। उन्होंने कहा, गोंदिया जिले से जिले में गोंदिया इंदौर हैदराबाद गोंदिया सेवा शुरू कर दी गई है। रोजगार को भी बढ़ावा मिलेगा। इस कार्यक्रम में सांसद अशोक नेटे, बालाघाट सांसद ढाल सिंह बिसेन, विधायक विनोद अग्रवाल, विजय राहंगडाले, पूर्व विधायक राजेंद्र जैन, गोपालदास अग्रवाल, केशवराव मानकर, रमेश कूठे, हेमंत पटले, पूर्व महापौर अशोक इंगले, नागरिक उड्डयन घंटा सचिव उषा पाड़ी, कलेक्टर नैना गुंडे, पुलिस अधीक्षक विश्व पानसरे, अपर कलेक्टर राजेश खवले, कार्यकारी उपाध्यक्ष C S Randhawa, Birsi KV Beju, director airport authority head of fly wing company ground operation Ratan Ambhore, Birsi गांव के सरपंच और पृथ्वी सिंह nagpur मुख्य रूप से मौजूद रहे। साथ ही बिरसी एयरपोर्ट अथॉरिटी और फ्लाई विग एयरलाइन के अधिकारियों और कर्मचारियों सहित जिले के कई नागरिक उपस्थित थे। गोंदिया से BCN NEWS के लिए अभिषेक भटनागर की रिपोर्ट।